रूख करते हैं बड़ी खबर का बड़ी जानकारी का जमुकश्मीर से बड़ी खबर जहां बांधिपोरा में आतंकियों ने ग्रेनेड हमला किया है जमुकश्मीर से बड़ी जानकारी सेना के काफिले को निशाना बना कर धमाका किया गया है बांधिपोरा में बता दें आपको ग्लास में पांच लोगों के गायल होने की जानकारी है जिसमें से दो लोग गंभीर रूप से गायल हैं और धमगाके की वजह से गारियों के शीशे भी तूट गए हैं इलाके की गेरा बंदी की गई है और सर्च अपरेशन सुरक्षबलों की और से चलाये जा रहा है तो घाटी में जो महाल है उसे लगतार खराब करने की कोशिश आतंकियों की और से की जा रही है और स्तेरना के काफिले को निशाना बना कर ये ग्रेनेड अटैक किया गया जहाँ पर पांच लोगों के घायल होने की जानकारी है तो वहीं दो लोग गंबी रूप से घायल है बता दें आपको इस ग्रेनेड अटैक की वजहां से कई गारियों के शीशे भी तूट गए है वहीं सुरक्षाबलों की और से इलाके की गेराबंदी की गई है सर्च उपरेशन चलाया जा रहा है और अमित शर्मा हमारे सेयोगी सर्च खबर पर जादा अपडेट्स के साथ जुर गए है अमित क्या कुछ इस मामले में अब ताजा अपडेट्स हैं उसकी बात की जाए पांच लोगों के गायल होने की जानकारी है और साथ साथ ये भी सामने आया है कि सेना की काफिले को दरसल निशाना बना कर ये हमला किया गया था पाकिस्तान की तरों से हर्थ समय एक मंचा बनी रहती है कि कश्मीर गार्टी के अंदर किसी ने किसी तरह का ब्यासत बरा मोगोल बरकरार रहे तो उसी के चलते आज बांदीबुरा इलाके में एक गर्नेश हमला के काफियों पर इसको निशाना बनाने की कोशित थी बच गया और ये जो है एक आतंगे से नक्षन है उसने इस हमले की जिम्मेदारी भी ली है ये बताया जा रहा है लेकिन इस हमले में जो है पांच लोग जो है वो एक महिला सही पांच लोग जो है वो गाईल हुए है उनको उप्चार के लिए वहां पे अस्पाल में बट्की कराया ग यह क्या वो अब खत्रे से बाहर हैं अमित बीते दिनों अमिश शाह केंदरी ग्रेमंत्री जमु कश्मीर में थे घाटी में थे और लगातार उनकी तरफ से इस बात को लेकर जोड़ दिया गया कि घाटी में विकास किया जा रहा है जिसकी वजह से ये घटनाएं बढ़ रही हैं लेकिन कई न कई अमिश शाह के एक बार जाने के बाद फिर से वही महौल गाटी में देखने को मिल रहा है जहां पर धमाके की शुरुआत हुई है पर लोगों से भी बात्चित की वहां पर की बल से भी उनकी मुलाका चुई और जैसे ही आमिश शाह जमों से निकल के बापीस दिली की रुवाना हुए और लगा उसके बाद आज ही आमिश शुबार निकली तो उसके बाद लगादा आप देख सकतेंगे किस तरह से यहां पर फिर से एक बाद सेक्षित का महोल जो है वहां पर की जा रही है अभी बंदीपूरा में ग्रेंट हमला हुआ उसमें पांच लोग जहां वो गाहिल हुए इसे दिलाए कि अगर बात की जाए सर्च ऑपरेशन को लेकर तो क्या सुरक्षाबलों की और से कोई जानकारी दी लेकि अभी तक इस तक कोई भी जानकारी जो है वो सामने नहीं आई है नहीं अभी कोई अधिकारी कोई पता रहा है लेकि इसना जुरूर है कि बड़े त्माने पर पूरे बाहन दी पुरा इलाके में बहुत बड़ा सर्क अपरेशन चलाया जा रहा है जिसमें यह देखा अपरेशन जो है वो कांची में पच रहा जा रहा है जी शुक्रिया अमेत इस तमाम जानकारी के लगातार आपसे अपडेट लेते रहेंगे आगे बी और आगे बढ़ते और रोख करते एक और बड़ी जानकारी का बड़ी ख़बर का बता दें आपको बड़ी और महतपूर जानकारी जहां पर टीकरी बॉर्डर पर बंद रास्ते खुलवाने को लेकर ये महतपूर बैठक बुलाई गई है और सरकार की हाई पावर कमेटी के साथ बैठक शुरू हो चुकी है एसेस राजीव रोडा डीजीपी टीके गरवाल इस मीटिंग में मौजूद हैं और जजर के डीसी श्यम लाल भी इस मीटिंग में शामिल हैं तो आई पावर मीटिंग आंदोलनकारियों की छे सरस्य कमेटी भी इस बात्चीत में शामिल है तो बता दें आपको बॉर्डर पर बंद रास्ते खुलवाने को लेकर चर्चा शुरू हो चुकी है और तीकरी बॉर्डर पर बंद रास्ते खुलवाने को लेकर ये बेहदी मैटिकून खबर आपको बता दें जहांपर सरकार की हाई पावर कमेटी के साथ बैठक अगर बात आंदोलनकारियों के पक्षकी की जाए तो छे सदसी कमेटी इस हाई पावर कमेटी में शामिल है और जो मकसद है इस मीटिंग का वो बंद रास्तों को खुलवाने को लेकर है दरसल और प्रवीन धनकड हमारे सयोगी खबर पर जादा अपडेट्स के साथ जुड़ गए हैं प्रवीन मीटिंग शुरू हो चुकी है सरकार की हाई पावर जो कमेटी है च्छे सदस्य कमेटी अंदुलनकारियों की और से जो आए हैं सदस्य कौन ऐसे नेता है जो इस मीटिंग में शामिल हैं अंदुलनकारियों की और से प्रिदेश इस वक्मिटिंग शुरू हो चुके है और जो हाई पाउर कमिटी है इसी स्राजी वरवड़ा की अगवाई में इस वक्षानों के साथ बैटा कर रही है इस वक्षानों की सेक्टन लाइन लेडर सी तेह रहते हैं तिक्री बोडरों के मोचे को संभालती है उसमें से छे किसान नेता पहुंचे है जिनमें मुखे नम अमरेक सी इन लिकार है इसके अलावा भारते किसानों ने टिकरेद गुट के भी नेता हैं भारते किशानियन परिजार दिशान सावा इस तरह के शेयां किशान नेता इस वक्त मुटे पर पहुंचे हैं। इसलिए उसी उशाय पर यो बात्चीत शुरू हो ओरे यह तमाम किसा नेता जो सिंदू बोडरों ब액aiserे हैं प्रबेन इस मीटिंग के सुरुवात में अधिकारियों में कुछ भी कहने से मना कर दिया, किसी अधिकारे ने मीटिंग के जो में अजिंड़ा है उसके बारे में कुछ नहीं बताया, लेकिन जहां तक एजंड़े का सारजुनिक हाई पावर कमेटी बनाई ही दिली के बंदरास्ते खु इस मीटिंग से ज्यादा कुछ निकल के आने वाला नहीं है, उत्यों पती अपनी समझाई रखेंगे, किसान अपनी समझाई रखेंगे, और जहां तक बात रास्ते खुलाने को लेकर आएगी, तो यह जो शेकिन लाइन लेडर सीप है, कहा है, उमीद ही है कि यह शेकिन ला करते हैं, अगली खबर का एक और बड़ी जानकारी से आपको रुबर कुरा दें, बड़ी और मैत्पून खबर समालखा से, जहां बिजली चोरी के खिलाफ विभाग सक्त हो गया है, तो लगतार प्रदेश में अलगलग जगाओं पर इच्छा पेमारी की जा रही और बिज जगाओं पर इस तरह की तस्वीरे सामने आई हैं कि अगर बिजली विभाग के अधिकारी च्छा पेमारी करने जाते हैं, तो लोग, इस्थानिये लोग बिजली विभाग पर ही हमला कर देते हैं, बंदग बना लेते हैं बतादे आपको बीते दिन से प्रदेश में अलग-लग जगाओं पर बिजली विभाग की और से ये कारवाई की जा रही है, जहांपर अलग-लग इलाकों में बिजली चोरी पकड़ी गई है और इसी कड़ी में समाल खान से ये खबर सामने आई है कि बिजली चोरी के खिलाब विवाग सक्त हो गया है और बिजली विवाग की टीम ने कई जगाहों पर छाप इमारी की है और बड़ी खबर यह है कि इस चापे मारी के दौरान कई इलाकों में विजली चोरी पकड़ी गई है तो बता दें आपको विजली कर्मियों के साथ पुलिस बल भी मौझूद रहा ताकि कोई घटना ना हो और जिस तरह से बिजली चोरी की इन खबरों को हम देख रहे हैं उससे साफ जाहिर तोर पर नज़र आ रहा है कि सरकार को नुकसान पहुंचाया जा रहा है इस तरह से और राकेश वर्मा हमारे सेयोगी सखबर पर और ज़्यादा जानकारी के लिए जुड़ गए है राकेश क्या कुछ इस मामले में जाधा और जानकारी है बिजली विवाग की टीम में अससर्ख्त है और कारवाए की गई है पर बिजली चोरी भी पकड़ी गई है लोगों को चोरी करते हुए भी पकड़ा है आप राकेश अगर बात की जाए आप भी जानकारी दे रहें दो दिनों से लगातार इस तरह की कारवाई अमल में लाई जा रही है कितने मामले बिजली चोरी के अभी तक पकड़े गए और उनके खिलाफ किस तरह से कारवाई की ग राकेश अगर बात की जाए तो कुछ विजली विभाग की अधिकारियों के और से कहा गया वही जानकारी दी गई हो कब तक ये रेड इसी तरह चलती रहेगी राकेश एक सवाल और अधिकतर जगाओं पर हमने देखा है कि जब बिजली विभाग की टीम चापे मारी करने जाती है वो कई न कई बिजली विभाग की अधिकारियों को टीम को बंधग बना लेते हैं या फिर हमला किया जाता है एकसर कई जगाओं पर ऐसे में अगर समालका की बात की जाए तो पुलिस बल मौझूद रहा है लोगों का क्या कुछ कहना है देखिए शुरुक्षा की दरश्टी से बिजली विभाग के साथ पुलिस परसासन भी मौझूद है और पुलिस करमचारियों के होते कोई जो बिजली सोरी करने वाले है इस तरह के कोई हरकत सामने नहीं आ रही है शुक्रिया राकेश इस तमाम जानकारी के लिए लगातार आपसे अपडेट लेते रहेंगे